Next question. Question says which of the following graph represents the variation of resistivity rho uh, with temperature T for copper. Now uh, interesting सवाल है और चार ग्राफ अपने को दे रखे हैं। सो, पहले इसको सवाल को समझते हैं। जो resistivity अपनी है उसको हम लिखते हैं rho naught one plus या माइनस अल्फा डेल्टा टी। इस तरह से हम अपनी resistivity को रिप्रेजेंट करते हैं। नाउ यहाँ पे हमें जो ग्राफ बताना है वो डेल्टा टी और रो का नहीं बताना है, वो हमें टेम्परेचर का चेंज के साथ इसको वेरी करना है। सो, इसको हम लिख सकते हैं rho will be equal to rho naught one minus alpha T naught minus T. ये आपका चेंज इन टेम्परेचर है, रूम टेम्परेचर से कितना आपका टेम्परेचर चेंज हो रहा है, ठीक है। सो, इसको आप लिख सकते हैं rho will be equal to rho naught. अगर इसे हम एक्सपेंड कर दें सो ये आएगा rho naught minus alpha T naught, ये तो आपका कोई कांस्टेंट बन गया, plus rho naught alpha T. Now अब अगर रो और टी के बीच में हम ग्राफ जो देखेंगे, ये मेटल्स के लिए जब हम बात कर रहे हैं, कंडक्टर्स के लिए बात कर रहे हैं, ये आपकी स्ट्रेट लाइन आएगी। नाउ अब ये स्ट्रेट लाइन जो है ये आपका इस केस में जो टेम्परेचर चेंज का जो वेरिएशन हम देख रहे हैं ये छोटे वेरिएशन के लिए एप्लीकेबल है। तो आपकी लाइन कुछ इस तरह आएगी, ये आपका छोटे वेरिएशन के लिए स्ट्रेट लाइन आपको y is equal to m x plus c, तो y is equal to c plus m x, इस फॉर्मेट की आपकी इक्वेशन बन गई। नाउ अब जो यहाँ पे चार ऑप्शन दे रखे हैं उनमें मेरा doubt ये है कि ये जो आपकी इक्वेशन बनाई है ऑप्शन नंबर टू में, वो यहाँ से चालू हो रही है। तो अगर मेरा टेम्परेचर यहाँ पे, अगर मैं इसको अज्यूम कर रहा हूँ कि ये डिग्री केल्विन में है, तो ज़ीरो केल्विन पे आप कोई resistivity दिखा नहीं सकते हैं। ज़ीरो केल्विन पे आपके सुपर कंडक्टर वो सारी बातें होती है, वो ये सब कुछ वैलिड नहीं होता, वहाँ पे अलग कहानी हो जाती है। तो आप इसको ज़ीरो पे वहाँ से ज़ीरो से चालू कर रखा है, वो मेरा doubt है। और एक्चुअली जो हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं, जो हमारे पास एक्सपेरिमेंटल डेटा है वो यहाँ से है, यहाँ से जाके ऐसे इंक्रीज़ करेगा। और उसके बाद क्योंकि अगर ये टेम्परेचर अगेन उन्होंने दिया नहीं है फॉर हाई टेम्परेचर या फिर टेम्परेचर डिफरेंस, अगर हम बहुत हाई टेम्परेचर पे लेके जाएँ तो हो सकता है ग्राफ उसके बाद प्लस टी स्क्वायर से वेरी करने लगे, तो उसके बाद वो पैराबोलिक शेप ले ले, हो सकता है ऐसा हो। So if that is the case, four might be the better choice, might be the best choice. Two direct आपको प्रेडिक्शन दिख रहा है, लेकिन टू इसलिए गलत हो जाएगा क्योंकि आपने T is equal to zero पे resistivity की वैल्यू दिखा दी है। So they that may not be the best choice. Again यहाँ पे हमें चारों में से बेस्ट चॉइस ढूंढनी है, तो पहला और तीसरा तो सरासर गलत है, और बात हुई दूसरे और चौथे के बीच में। So in my opinion number four might be the best choice based on the data that we may predict. So if I would have been in exam, शायद मैंने uh, चार मार्क किया होता।